आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो मल्टी टास्क वर्कर्स का इंटरव्यू होगा और कितने मार्क्स का होगा और कितने कितने मार्क्स आपको किस किस कैटेगरी में दिए जाएंगे। डिस्टेंस फ्रॉम द school, इसके एट मार्क्स हैं, तो आपको डिस्टेंस सर्टिफिकेट बनवाना है। आई होप सबने डिस्टेंस सर्टिफिकेट जो है वो बनवा लिया है। और दूरी प्रमाण पत्र जो है वो पंचायत सचिव है उनके द्वारा ये सर्टिफिकेट जो है वो इशू किया जाएगा, तो आप लोग दूरी प्रमाण पत्र जो है वो बनवा लें। देख लें आपका घर स्कूल से डेढ़ किलोमीटर दूर है, दो किलोमीटर दूर, तीन किलोमीटर, चार या फिर चार से ज़्यादा है, तो सबको अलग अलग मार्क्स है। मीनिंग अगर आपका घर स्कूल के बिल्कुल पास है लगभग डेढ़ किलोमीटर की रेंज में, तो आपको मैक्सिमम एट मार्क्स मिलेंगे इसके लिए। नेक्स्ट है आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए, इसके लिए भी आपको एट मार्क्स दिए जा रहे हैं। फिफ्थ क्लास में पढ़ते हैं तो पाँच मार्क्स, लेकिन अगर आपने आठवीं पास की है तो एट मार्क्स, तो बहुत बढ़िया है। अगर आपने मिडिल पास की है, अगर आपके पास मिडिल का सर्टिफिकेट इस वक्त अवेलेबल नहीं है तो जिस विद्यालय से आपने आठवीं पास किया वहाँ पर जाएँ और वहाँ के प्रिंसिपल से ये सर्टिफाइड करवाएँ कि आपने उनके विद्यालय से आठवीं पास की है। वो कोई ना कोई डॉक्यूमेंट बनवा कर आपको ज़रूर देंगे स्कूल के प्रिंसिपल। अगर आपके पास एट्थ का सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको ये सर्टिफिकेट वहाँ स्कूल जहाँ से आपने आठवीं पास की है वहाँ से मिल जाएगा। अगर कोई भी इंसान जो विडो है, जो कि बहुत पुअर कंडीशंस में रह रहा है, या किसी औरत का जो है घर में कोई भी इंसान काम करने वाला नहीं है, घर में कोई भी इंसान गवर्नमेंट जॉब होल्डर नहीं है, तो अगर किसी इंसान को कोई डिसेबिलिटी है, मीनिंग उसमें कोई किसी की टांग में कोई डिफेक्ट है, बाजू में डिफेक्ट है, उसको कोई डिसेबिलिटी है, तो इस डिसेबिलिटी के लिए, विडो के लिए और या अदर किसी पुअर फैमिली कंडीशन के लिए आपको थ्री मार्क्स और दिए जाएंगे। तो इससे रिलेटेड सर्टिफिकेट भी आप कंसर्न अथॉरिटी से बनवा लें। For candidate whose families have donated land, जिन लोगों ने स्कूल बनाने के लिए भूमि दान दी है उन लोगों को पाँच मार्क्स जो है वो एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। तो ये बात भी आप जो है बिल्कुल मेंशन करवा लें कि आपने स्कूल के ये भूमि दान दी है, तो ये बात आप लिखवा लें, पटवारी से वो डॉक्यूमेंट निकलवा लें जिसमें ये क्लियर होता हो कि स्कूल जिस भूमि के ऊपर बना है वो आपकी है। तो यहाँ पर आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे। Candidates belonging to S C S T O B C, आपको जो अगर कैंडिडेट जनरल नहीं है उनके अलावा जो S C S T O B C है उनको भी फाइव मार्क्स मिलेंगे। इस तरह से जो थ्री मार्क्स मिलेंगे जिनके घर में कोई भी इंसान जॉब नहीं कर रहा है उसको मिलेंगे थ्री एक्स्ट्रा मार्क्स। तो घर में कोई भी लोग एम्प्लॉयड नहीं है, सारे अनएम्प्लॉयड हैं, इसका भी आप डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो बनवा लें ताकि आपको थ्री एक्स्ट्रा मार्क्स मिल सके। इस तरह से टोटल थर्टी मार्क्स का आप लोगों का जो है वो टेस्ट होगा। और टेस्ट क्या होगा, मीनिंग थर्टी में से आपकी इवैल्यूएशन की जाएगी। Best wishes for your multitask worker recruitment. Please like, share and subscribe to SSC preparation for more updates.